Hello everyone, Krisha creation में आज हम बना रहे हैं Kele ke chips. ये काफ़ी टेस्टी और हेल्दी होते हैं। आप इसे एक बार बनाकर महीने भर स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं इंस्टेंट Banana chips. Kele ke chips बनाने के लिए हमें चाहिए कच्चे केले। इस तरह से मैंने हरे वाले कच्चे केले लिए हैं। अगर आप चिप्स में थोड़ी सी मिठास चाहते हैं तो हल्का सा पीले रंग का केला ले लें, अंदर से ये कच्चा ही होता है। अब हम नमक और हल्दी का घोल तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेंगे, इसमें हाफ टेबलस्पून नमक और वन फोर टेबलस्पून हल्दी डालकर मिक्स कर देंगे। इस घोल को हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, ये मैं आपको आगे रेसिपी में बताऊंगी। अब हम केले को काट लेते हैं। सबसे पहले हम इसके ऊपर और नीचे के हिस्से को काट लेंगे। केले के छिलके पर जो ये लाइंस बनी होती हैं, इस पर हल्का सा कट लगा लेंगे। इससे केले के छिलके आसानी से उतर जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि छिलके कितनी आसानी से उतर रहे हैं। आपने सारे केले एक साथ नहीं छीलने हैं, एक केला छीलना है, उसके चिप्स बनाकर तलने हैं, तब दूसरा केला छीलना है। अगर आप एक साथ छीलेंगे तो केले काले पड़ जाएंगे। अब Kele ke chips बना लेते हैं। Kele ke chips कद्दूकस के जो चिप्स बनाने वाला पोर्शन होता है वहाँ से घिस कर बना लें। कद्दूकस से आप जो चिप्स बनाते हैं वो काफ़ी पतले होते हैं, लेकिन मार्केट में जो Kele ke chips मिलते हैं वे थोड़े थिक होते हैं। आप चाहें तो चिप्स कद्दूकस करके या फिर चाकू से बारीक बारीक काट कर भी बना सकते हैं। मैं इसे चाकू से बारीक बारीक काट कर बना रही हूँ। मैंने एक केले से सारे चिप्स बना लिए हैं। जब मैंने केले को काटना शुरू किया था तब तेल को गर्म होने रख दिया था। तेल मीडियम गर्म होना चाहिए। अब इसमें एक एक करके हम केले के चिप्स डाल देंगे। कुछ लोग जब चिप्स को कद्दूकस करते हैं तो वह डायरेक्ट ही तेल पर कद्दूकस करते हैं ताकि केले के चिप्स आपस में चिपके नहीं। लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं या आपको प्रैक्टिस नहीं है तो सेफ्टी के पॉइंट से आप ऐसा ना करें, बल्कि आप चिप्स को किसी प्लेट में पहले घिस लें। जब सारे चिप्स तेल में डल जाएं तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर दें और धीरे-धीरे इसे सिकने दें। करीब दो मिनट के बाद आप इसमें जो हमने नमक और हल्दी वाला घोल तैयार किया था उसकी एक या दो चम्मच डाल दें। जैसे ही आप पानी डालेंगे तो पानी की आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। पानी इसलिए डालते हैं ताकि तेल का टेम्परेचर थोड़ा सा लो हो जाए, क्योंकि Banana chips लो टेम्परेचर पर क्रिस्पी बनते हैं। नमक और हल्दी डालने से चिप्स नमकीन और थोड़े से हल्के येलो कलर के बनते हैं। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि चिप्स पर हल्का कलर नहीं आ जाता और क्रिस्पी नहीं हो जाते हैं। Banana chips बनाने में करीब पाँच से छः मिनट लग जाते हैं। चिप्स का कलर हल्का चेंज हो गया है, अब इसे निकाल लेते हैं। मैंने एक छन्नी ली है, अब चिप्स को इसमें निकाल कर डाल लूँगी। छन्नी में चिप्स डालने से एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाता है।
ठंडे होने पर ये चिप्स काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं। अब हम दूसरे केले के चिप्स को भी बना लेते हैं। पहले हम केले को काट लेंगे और दोबारा से वही प्रोसेस को दोहराएंगे। हमारे सारे चिप्स बनकर तैयार हैं। अब मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ कि ये कितने करारे बने हैं। तो देखा आपने इसकी आवाज़, ये कितने करारे बने हैं। तो आप भी इसे घर पर बनाएं और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.